स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है जिसका नाम है राष्ट्र गौरव पर्यावरण एवं मानवाधिकार अध्ययन। ये एक अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है जो भी हमारे B A B S C B com के सेकेंड ईयर व थर्ड ईयर वाले छात्र होते हैं, यानी कि B A B S C B com के द्वितीय वर्ष वाले व तृतीय वर्ष वाले छात्र, उनका एक अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है जिसका नाम राष्ट्र गौरव। इसकी परीक्षा आपको देनी ही देनी होती है, अदरवाइज आपको फेल माना जाता है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसी पे जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले जो कि आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल हैं। और अगर आपकी परीक्षा है तो आप वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखें, खासकर जो छात्र हैं, जैसे कि मान लीजिए कि ये परीक्षा आप सभी को देनी ही देनी होती है, आप ये सेकेंड ईयर में दीजिए या थर्ड ईयर में दीजिए, ठीक है, दोनों में से एक वर्ष में आपको देना होता है। और एक अनिवार्य प्रश्न पत्र है जिसका नाम राष्ट्र गौरव आप सभी को मैंने बता रखा है। और ख़ास बात यह है कि ये जो प्रश्न, ये जो क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, सारे क्वेश्चन पिछले सालों में सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो पिछले साल में पूछा नहीं गया। जितने भी क्वेश्चन हैं सारे के सारे पिछले साल में पूछे गए हैं, वही मैं आपको बताने वाला हूँ। और ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में रिपीटेड हैं। और हाँ, एक बात का आप लोग ध्यान रखें, ये जो पेपर होता है वो सौ नंबर का होता है और जिसका पेपर आपको ओ एम आर सीट पे देना होता है, यानी कि आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा, उसमें सारे क्वेश्चन रहेंगे सौ, और एक आपको सीट मिलेगी जिस पे आपको आंसर लिखना होगा। आपको ओ एम आर सीट पे परीक्षा होगी, जैसे कि चार ऑप्शन दिए जाएंगे, ठीक है, जैसे ये है ये, ठीक है, आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, एक क्वेश्चन रहेगा, जैसे क्वेश्चन है तो इसमें से ए मान लीजिए ये ए है, बी ए है, सी ए है, डी है। तो मान लीजिए इस, इस क्वेश्चन भारतीय राष्ट्रवाद की विशिष्ट पहचान आपको बताना है क्या है, ठीक है, तो एक नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, यानी कि अनेकता में एकता। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर बी को गोला बनाना होगा, यानी कि डार्क करना होगा। तो इस प्रकार आपका कुछ, अ, पैटर्न होने वाला और इस प्रकार आपको उत्तर देना है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन का उत्तर मैंने बता ही दिया, अनेकता में एकता। और दूसरा क्वेश्चन है कि निम्न में से एक राष्ट्र है, तो आपको ऑप्शन दिए गए, इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा हिंदुस्तान। हिंदुस्तान आपका एक भारत देश जो है उसको हिंदुस्तान, इंडिया जो आप लोग नाम दें वो एक राष्ट्र है, और इनमें से राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देखिए टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। तीन नंबर है कि राष्ट्र को अंग्रेजी भाषा में नेशन के मूल शब्द, ठीक है, लैटिन के नेशियो का शाब्दिक अर्थ क्या है। इनमें जो ऑप्शन दिए गए इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी, जन्मजात, ठीक है। और ख़ास बात मैं आपको एक और बताना चाहूँगा, ये जो सारे के सारे क्वेश्चन हैं इनमें से आपकी परीक्षा के लिए कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बार कौन से ज़्यादा आने के चांस है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आप लोग ज़रा सा भी स्किप मत करिएगा। अगर वाकई में आप जानना चाह रहे हैं कि आपकी परीक्षा में कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा। और आपको ये सारी की सारी की हम पीडीएफ भी देने वाले हैं, लेकिन पीडीएफ आपको कैसे देंगे, कहाँ पर मिलेगी, ये जानकारी हम कभी भी वीडियो के मध्य में, शुरू में या लास्ट में कभी भी दे सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और क्वेश्चन जाने कि कौन से आपकी परीक्षा में आने की ज़्यादा चांस है वो हम आपको बताएंगे।
दूसरा मतलब कि चौथा क्वेश्चन है कि एक राष्ट्रता राजनीतिक एकता में संप्रभुता को प्राप्त करके राष्ट्र बन जाती है, ये परिभाषा किस विद्वान ने दी है? ठीक है, तो चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, हेज ने ये परिभाषा दी है, याद रखेंगे। किसने दी है? हेज ने दी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि राष्ट्रीयता का निर्धारक तत्व कौन सा है? तो आपको ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट आंसर भौगोलिक एकता भी हो जाएगा, धार्मिक एकता भी हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर सी नंबर हम सिलेक्ट करेंगे इनमें से दोनों। ठीक है, ये और भी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीयता के विकास में बाधक तत्व, तो इसमें बाधक तत्व जो है वो क्षेत्रवाद तत्व, ठीक है, अथवा प्रांतवाद भी और संप्रदायवाद भी, इसलिए राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों। ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रवाद का प्रमुख निर्माणक तत्व, ऑप्शन आपको दिए जाएँगे चार, इसमें से राइट आंसर हो जाएगा सेवन नंबर का हो जाएगा ए नंबर, हम की भावना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय, सॉरी कहाँ पर पहुँचे, हाँ आठ नंबर पे, कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय गौरव की अक्षुण्णता को बनाए रखने का आधार आपको बताना है। ठीक है, तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। राइट आंसर फिलहाल मैं आपको बता दूँ, उपरोक्त में से सभी हो जाएगा, ये सभी हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीयता के विकास में बाधक तत्व कौन सा नहीं है, बाधक तत्व नहीं है। ठीक है, तो नाइन नंबर क्वेश्चन, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, धर्मनिरपेक्षता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संस्कृत के राष्ट्र शब्द का तात्पर्य क्या है। ठीक है, संस्कृत के राष्ट्र शब्द का तात्पर्य आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टेन का बी, दीप्त यानी कि जिसको प्रकाश बोलते हैं। ठीक है, और मैं थोड़ा क्वेश्चन और आंसर आपको फास्ट बताऊंगा क्योंकि वीडियो लंबी ना हो, शायद मैं कोशिश करूँ कि आपको सारे के सारे क्वेश्चन बता सकूं, लेकिन जहां तक हो सके कि मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा और कौन-कौन से महत्वपूर्ण है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और कुछ क्वेश्चन आप लोगों के समस्त जो है वो महत्वपूर्ण आने जा रहे हैं, जिसको आपको ध्यान से समझना है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन आने वाले हैं कि भारत के राष्ट्र ध्वज तिरंगे में ऊपर से पट्टियों का क्रम, यानी कि जो तिरंगा होता है, ठीक है, उनमें से पहला रंग किस कौन सा है, दूसरा कौन सा, तीसरा कौन होता है, वो क्रम वाइज आपको बताना है। तो ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, तो पहला केसरिया, दूसरा सफ़ेद है और तीसरा हरा है, ये आप सभी जानते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के राष्ट्रध्वज तिरंगे की लंबाई एवं चौड़ाई बताइए, कितने लंबाई और कितने चौड़ाई। ठीक है, तो बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, तीन अनुपात दो। ठीक है, ये इसकी लंबाई और चौड़ाई है, लंबाई तीन और जो चौड़ाई हो दो है। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का राज चिन्ह लिया गया है, जो भारत का राज चिन्ह है, ठीक है, वो कहाँ पे लिया गया है। तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो लिया गया है सारनाथ के अशोक स्तंभ से, याद रखेंगे, सारनाथ के अशोक स्तंभ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के राज चिन्ह में फलक के ठीक नीचे लिखे सत्यमेव जयते को लिया गया है, कहाँ पे लिया गया है, ठीक है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, वो लिया गया है मुंडकोपनिषद से, ठीक है, मुंडकोपनिषद से, ए नंबर राइट आंसर। पंद्रह नंबर कह रहा है कि भारत के राष्ट्रगान जन गण मन के रचयिता कौन है, ये आप सभी को अच्छे से मालूम। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रगीत है, भारत का राष्ट्रगीत आप सभी को मालूम है, कमेंट में बताइएगा कौन सा है इनमें से, ठीक है। आप सभी वैसे जानते हैं लेकिन बताइएगा कमेंट में। भारत का राष्ट्रीय पशु आप सभी को मालूम है कि कौन है, बाघ है, ठीक है। अट्ठारह नंबर का पक्षी कौन है, नीला मयूर, आप सभी को मालूम है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है, गंगा डॉल्फिन है, ये आप सभी को मालूम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है, कमल है, आप सभी को मालूम। भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा, आप सभी जानते ही हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन अब आप लोगों के समझ आने वाला है कि किस प्राचीन भारतीय सभ्यता को सरस्वती घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है। तो बाईस नंबर जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरियाणा के किस उत्खनन क्षेत्र को प्राचीन सरस्वती सभ्यता से जोड़कर देखा जा रहा है। तो तेईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, राखी गढ़ी। और उत्तर प्रदेश के किस स्थान को प्राचीन सरस्वती सभ्यता से जोड़कर देखा जा रहा है, इसमें भी राइट आंसर हो जाएगा बागपत, यानी कि सी नौली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु सभ्यता सुमेरियन सभ्यता की बेटी है, ये कथन किसका है, ठीक है, याद रखेंगे। पच्चीस नंबर क्वेश्चन जो दिख रहा है इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, मैकडोनल्ड ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सिंधुवासी किस देवता की पूजा करते थे, तो पूजा करते थे पशुपति, ठीक है। सत्ताईस नंबर है कि सिंधु सभ्यता के निर्माता कौन थे, सिंधु सभ्यता के निर्माता कौन थे। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, द्रविड़, ठीक है, याद रखेंगे द्रविड़। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था, सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह, यानी कि अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, लोथल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sir John Marshall, sir John Marshall, Rakhal Das Banerjee एवं दयाराम साहनी आदि पुरातत्ववेत्ता, ठीक है, वेत्ताओं का संबंध भारत की किस सभ्यता से है। तो उनतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, सिंधु घाटी सभ्यता से, ठीक है, राइट आंसर सिंधु घाटी सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सिंधु घाटी का उत्खनन नगर कालीबंगा कहाँ स्थित हुआ है, ठीक, कहाँ पर स्थित हुआ था। तो तीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, राजस्थान।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मेरठ उत्तर प्रदेश में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष किस स्थान पर मिले? तो थर्टी वन इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, आलमगीरपुर में। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि वैदिक सभ्यता का उद्भव कब हुआ या फिर उद्भव हुआ? तो बत्तीस नंबर क्वेश्चन दिख रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता के उपरांत हुआ, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के उपरांत। और नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है, जो आर्य शब्द है इसका शाब्दिक अर्थ आपको बताना, तो तैंतीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी, श्रेष्ठ, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रजा की रक्षा करना, दान, यज्ञ, अध्ययन करना, मनुस्मृति के अनुसार ये गुण हैं। तो चौंतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपको दिख रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, क्षत्रिय के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरुषार्थों की संख्या आप सभी को मालूम है कि इतने पुरुषार्थ हैं, यानी कि थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर का राइट आंसर सी हो जाएगा, चार। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि हिंदू धर्म में आश्रमों की संख्या, आश्रमों की संख्या कितनी है हिंदू धर्म में? तो छत्तीस नंबर क्वेश्चन दिख रहा है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, चार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गृहसूत्र में हिंदुओं को कितने प्रमुख संस्कारों का उल्लेख मिलता है? तो जो thirty seven number question right answer इसका हो जाएगा बी, सोलह। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि संयुक्त परिवार का आकार एकाकी परिवार की तुलना में होता है, छोटा, बड़ा, समान या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अड़तीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए, बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सती प्रथा के निर्मूलन, ठीक है, निर्मूलन के लिए किस समाज सुधारक ने सर्वाधिक योगदान दिया? तो उनतालीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, राजा राम मोहन राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका उल्लेख आर्यों के चार पुरुषार्थों में नहीं किया गया? तो चालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, चालीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा डी, संन्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में है? तो गायत्री मंत्र जो है उसका जो उल्लेख है वो ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बयालीस नंबर है कि राज्य के संबंध में सप्तांग सिद्धांत किस भारतीय मनीषी ने दिया है? तो बयालीस नंबर का राइट आंसर सी हो जाएगा कौटिल्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अष्टांग मार्ग के संस्थापक हैं, अष्टांग मार्ग के संस्थापक आपको बताना, ठीक है। तो तैंतालीस नंबर का राइट आंसर ए हो जाएगा भगवान बुद्ध। चौवालीस नंबर की भारतीय संस्कृत का मूल आधार, चौवालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी, ठीक है, अध्यात्म। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि रामायण तथा महाभारत क्या है, ठीक है, जो रामायण है वो महाभारत है वो क्या आपको बताना है। तो पैंतालीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा सी, ठीक है, क्या है, महाकाव्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन है? आप सभी को अच्छे से मालूम है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन है। ए नंबर राइट आंसर भगवान बुद्ध। अगला क्वेश्चन है कि भगवान बुद्ध ने कितने आर्य सत्य बताए हैं? तो सैंतालीस नंबर क्वेश्चन दिख रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, चार, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जैन धर्म के कितने तीर्थंकर हैं? ठीक है, तो अड़तालीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी, चौबीस। उनचास क्वेश्चन है कि जैन धर्म में चौबीसवें तीर्थंकर कौन है? तीर्थंकर हैं तो उनचास नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, भगवान महावीर स्वामी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पचास नंबर की आगम किस धर्म की पवित्र पुस्तकें हैं? आगम किस धर्म की पवित्र पुस्तकें हैं? तो पचास नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी कि जैन धर्म। ओके, तो फिलहाल हमने यहाँ पर करीब करीब पचास क्वेश्चन और उसके आंसर बताएं, और भी क्वेश्चन हैं पचास और भी, यानी कि पूरे पूरे क्वेश्चन सौ हैं यहाँ पर, और सौ क्वेश्चन आपको तैयार करके जाना है। हालांकि आप और जितने भी क्वेश्चन पढ़ पाएँ पढ़ लें, इतने तो आपके पिछले साल में रिपीटेड हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि पिछले साल पूछे गए हैं, तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन इस बार भी पूछे जाएंगे। और ये पूरी की पूरी पीडीएफ जो है ये क्वेश्चन की हम आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर प्रोवाइड कर देंगे, तो आप सारे क्वेश्चनों का उत्तर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वीडियो लंबी ना हो, क्योंकि आप सभी के पेपर लगे हैं, इसलिए मैं नहीं चाह रहा हूँ कि आप सभी का जो टाइम है वो वे-, वेस्ट हो। और आप इन सभी क्वेश्चन जो है पीडीएफ में डाल दूंगा टेलीग्राम व्हाट्सएप पे, तो वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो जो मैंने क्वेश्चन बताया उनको आपको ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, और इनका आंसर भी हम आपको दे देंगे, ठीक है। तो वहाँ से आप डाउनलोड करके तैयार करिएगा, और आने वाले दिनों में हम और भी क्वेश्चन आप तक लेकर आएंगे। फिलहाल मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।